नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Fact Show में। तो दोस्तों 4 जनवरी 2001 यह तारीख बहुत ही खास है क्योंकि इसी तारीख को हमारे पहले स्वदेशी लड़ाकू विमान तेजस ने पहली उड़ान भरी थी। और 2001 में भारत का सपना यह था कि तेजस को जल्द से जल्द सेना में शामिल कर लेंगे और उसके बाद तेजस पर बेस करके हम नए नए एडवांस लड़ाकू विमान भी बनाएँगे। लेकिन आज 20 साल हो चुके हैं, आज तक भी हम तेजस को भारी संख्या में अपनी वायुसेना में शामिल नहीं कर पाए हैं, ना ही तेजस को बेस बनाकर इससे एडवांस लड़ाकू विमान बना पाए हैं। इसके पीछे क्या कारण होंगे? कोई लोग कहेगा कि जी पैसों की कमी की वजह से हुआ होगा, कई लोग कहेंगे कि सरकार की इच्छा शक्ति नहीं थी। तो अलग-अलग कारण हो सकते हैं, लेकिन जो असल कारण है वो दो ही है। पहला है सुखोई थर्टी एम के आई और दूसरा है इंटरनेशनल हथियार लॉबी। कैसे, मैं आपको समझाता हूं। दरअसल तेजस लड़ाकू विमान का निर्माण कार्य लगभग 1983 में स्टार्ट हुआ था। उस समय हमारे पास फंड भी कम थे, इकोनॉमी हमारी लिबरलाइज नहीं हुई थी, ना ही हमारे पास पैसे थे। तो ऐसे में हमने लक्ष्य रखा कि आने वाले 10 से लेकर 15 साल में हम धीरे-धीरे करके इस लड़ाकू विमान को बनाएंगे। और ये डेडलाइन ठीक भी थी क्योंकि अगर एक देश पहली बार लड़ाकू विमान बना रहा है तो मिनिमम 10-15 साल तो लगने ही लगने होते हैं। तो उस समय प्रोग्राम स्टार्ट हुआ, धीरे-धीरे ये आगे बढ़ा, अच्छी तरीके से आगे इसे चलाया भी गया। फिर हमारी इकोनॉमी लिबरलाइज हुई, हमारे पास थोड़े पैसे आने शुरू हुए, तो हमने तेजस का काम और रफ्तार से आगे बढ़ाया। हालांकि फिर भी ये 2-3 साल लेट हो गया, लेकिन 2001 का टाइम पीरियड अच्छा था। हमने 2001 में इसकी फर्स्ट फ्लाइट करवा दी थी और लग रहा था कि बहुत ही जल्द इसे वायुसेना में हम शामिल कर लेंगे। लेकिन इसी बीच भारत ने खरीद लिया सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमान। अगर आप साइड बाय साइड देखेंगे तो सुखोई थर्टी का और तेजस का कोई यहाँ पर कंपेयर ही नहीं है, क्योंकि सुखोई है यहाँ पर डबल इंजन लड़ाकू विमान और तेजस है सिंगल इंजन। दोनों का काम भी अलग है, दोनों को कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन जब तक भारत के पास सुखोई नहीं था, भारत डेस्परेशन में था, क्योंकि उस समय भारत पाकिस्तान के बीच में कारगिल युद्ध हुआ था, दोनों देशों के पास नए नए परमाणु हथियार भी आए थे। तो ऐसे में भारत अपनी एयर पावर मजबूत करना चाहता था, हमें हर हाल में लड़ाकू विमान की जरूरत थी और इसीलिए ओरिजिनल प्लान ये बनाया गया था कि तेजस को ही बड़ी संख्या में अपनी वायुसेना में शामिल करके अपने आप को ताकतवर बनाएंगे। लेकिन इसी बीच सरकार ने फैसला ये ले लिया कि हम रूस से सुखोई थर्टी खरीदेंगे। अब रूस से सुखोई थर्टी हमें मिला 2002 में, यानी कि तेजस के पहले फ्लाइट टेस्ट के तुरंत अगले साल ही। अब सुखोई थर्टी आ गया तो हमारी वायुसेना काफी मजबूत हो गई पाकिस्तान के मुकाबले। हमारी जो डेस्परेशन थी वो खत्म हो गई, हमारी जरूरत खत्म हो गई।
इस वजह से जो तेजस पर से ध्यान था वो पूरी तरीके से हट गया, तेजस की फंडिंग कम कर दी गई और सरकार भी इनएक्टिव हो गई तेजस को लेकर। क्यों? क्योंकि हमें जरूरत ही नहीं थी, हम पैसा क्यों फूके जब हमारी जरूरत खत्म हो चुकी है। और इसी का नतीजा ये हुआ कि जो तेजस 20 साल में बनना था वो 40 साल में जाकर तैयार हुआ और अब आकर 2021 में वायुसेना ने इसका बड़ा ऑर्डर दिया है। सोचिए उन्नीस सौ तिरासी में बनना शुरू हुआ था और अब जाकर ऑर्डर हमने दिया है। लेकिन अब आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतनी पुरानी बात लेकर आज क्यों बैठ गया, तो इसका कारण है कि एक बार फिर से भारत के साथ वही हो रहा है। भारतीय AMCA को एक बार फिर से फाइलों में दफन करने की कोशिश की जा रही है। दरअसल रूस ने हाल ही में अपना सुखोई 75 चेकमेट नाम का एक स्टेल्थ लड़ाकू विमान लॉन्च किया है और इस लड़ाकू विमान की खासियतें आप सुन लो। ना तो ये बनकर तैयार हुआ है, ना ही इसका एक भी टेस्ट और ट्रायल हुआ है। रूस ऊपर से ये कहता है कि 2026 तक ये बनकर तैयार होगा और उससे भी गजब बात यह है कि ये लड़ाकू विमान पूरी तरीके से सुखोई के एस यू फिफ्टी सेवन की टेक्नोलॉजी पर बेस है, जो लड़ाकू विमान आधा स्टेल्थ है, क्योंकि जो उसका इंजन है ना वो साइज में काफी बड़ा है, जिस वजह से वो स्टेल्थ कोटिंग में नहीं आ पाता, वो रडार की पकड़ में काफी आसानी से आ सकता है। दूसरा जो इंजन है वो काफी ज्यादा ओवर हीट करता है, ऐसे में जो दुश्मन की हीट सीकिंग मिसाइलें हैं वो काफी आसानी से उसे निशाना बना सकती है। तो ऐसे में जब रूस पिछले कई सालों से एस यू फिफ्टी सेवन को स्टेल्थ नहीं बना पाया, इस बात की क्या गारंटी है कि सू सेवेंटी फाइव भी स्टेल्थ होगा, जबकि इसका अभी तक एक टेस्ट भी अंजाम नहीं दिया गया है। इसके ऊपर से भारत को अब सलाह ये भी दे रहे हैं यूट्यूब पर कुछ लोग कि जी भारत आने वाले समय में दरअसल एक डील कर रहा है एम एम आर सी ए, जिसके तहत हम 114 राफेल खरीदने वाले हैं और ऑर्डर के कुछ महीने बाद ही फ्रांस हमें उसकी डिलीवरी भी स्टार्ट कर देगा कुछ ही महीनों के अंदर। और राफेल एक ट्राइंड एंड टेस्टेड लड़ाकू विमान है, जबरदस्त है, ये बात हम सभी लोग जानते हैं। अब यूट्यूब के महानुभाव ये कह रहे हैं कि ये राफेल वाली डील तो कैंसिल करो, ये पैसे उठाकर रूस को दो और रूस से सू सेवेंटी फाइव खरीद लो, जिसकी डिलीवरी अगर सब कुछ सही रहा तो और ये स्टेल्थ भी हुआ तो 2026 के बाद स्टार्ट होगी। और इस चीज से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भारत में इस समय हथियार लॉबी कितनी ज्यादा एक्टिव है। भारत के AMCA प्रोजेक्ट को इसी तरीके से किल करने की कोशिश की जा रही है जैसे हमारे तेजस को किल कर दिया गया था। क्योंकि ये बात आप मान लीजिए कि एक बार हमने सू 75 खरीद लिया ना, तो हमारी जो डेस्परेशन है स्टेल्थ लड़ाकू विमान को लेकर, जो भारतीय वायुसेना प्रमुख कह भी रहे थे हाल ही में कि हमारे पास एक पांचवी पीढ़ी का लड़ाकू विमान होना चाहिए, ये डेस्परेशन सू 75 के आने के बाद खत्म हो जाएगी। हालाँकि कई लोग कहेंगे कि जी एम का तो डबल इंजन है, सू 75 तो सिंगल इंजन है, दोनों की कैटेगरी अलग है। तो आपको बता दूँ कि सुखोई थर्टी की भी कैटेगरी अलग थी और तेजस की कैटेगरी भी अलग थी। एक डबल इंजन था, एक सिंगल इंजन था। लेकिन किस तरीके से किल किया मैंने वीडियो की शुरुआत में आपको बता दिया था। यहाँ पर भी ऐसा ही होगा, जैसे ही हम सू सेवेंटी फाइव लेंगे तो फिर सरकारें भी सोचेंगी कि यार हम पानी की तरह अरबों डॉलर क्यों बहाएं, जब हमारे पास सू सेवेंटी फाइव है, काम चल रहा है, तो एमका पर इतना पैसा खर्च क्यों करें। हालांकि मैं आपका यहाँ पर व्यू पॉइंट जानना चाहूँगा कि आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.